Good morning little champs, how are you? Me, Ashna Shraashto, your teacher and today I am going to teach you your improve your rascals activity first step आज हम activity book पढ़ेंगे first step is अबी तक हमने क्या पढ़ा था? अबी तक हमने पढ़ा था? last assignment मैंने आपको दिया था what comes after की एके बाद क्या आता है? after means बाद में बाद आया भी था match the column कराया था आज हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे? देखिए आज हम लिखेंगे write the first letter of the picture write, फिर से देखिए क्या आप आप बोल रही हूँ write write the first letter of the picture picture मतलब चित्र देखकर उसका पहला अक्षर लिखिए ठीट? first letter, पहला अक्षर जैसे ये क्या है? dare d-e-a-r dare, dare means hiran तो हम यहाँ क्या लिखेंगे जहाँ पे? यहाँ पे लिखेंगे letter d ओके? letter d ठीक, फिर से लिखता है है letter d ये क्या है? arrow a for arrow यहाँ लिखेंगे a फिर cake c for cake cake ये क्या है? bird bird means चुडिया b for bird ठीक, फिर से बता देते हैं d for dare first letter लिखना है write the first letter of this picture चितर को देखिए और इसके सामने पहला अक्षर इसका लिखिए जैसे dare hiran है, hiran को इंग्लिश में dare कहते हैं इसको हम क्या लिखेंगे? d क्या लिखेंगे? letter d d for deal arrow a for arrow cake c for cake bird b for bird ओके? next क्या है आपका? next है आपका write a to edge a to edge मतलब केवल a और two और edge नहीं लिखना है a to edge का मतलब होता है a, b, c, d, e, f, g, at हम पूरे इतने letters लिखेंगे कितने letters हुए देखिए? a, b, c, d, e, f, g, h कितने हुए? eight eight letters हुए न? मैं फर्सा बता देते हैं देखिए a, b, c, d, e, f, g, h one, chill, pray, four, five, six, seven, and eight तो हम जब उपर यह ऐसे लिखकर आएगा जब उपर आएगा write a to edge write a to edge तो हम पूरा a, b, c, d, e, f, g, h h तक लिखेंगे, okay? यहां लिखा रहेगा, यहां जो letter लिखा रहेगा यहां से लिखा रहेगा, जैसे लिखा रहेगा a, और यहां h है, माल लिजए h के बाद आगे बढ़ेंगे, तो वो letter रहेगा अभी हम h तक आपको पढ़ा रहे हैं तो आप h तक पढ़ेंगे, okay? राइट एट वेच, तो a, b, c, d, e, f, g, h एट लेटर है, पूरे एट लेटर हम लिखेंगे, okay? इसकी देखिए, dots बने हुए हैं, तो खुब अच्छे से लिखिएगा, सुन्दा-सुन्दा लिखिएगा और प्रैक्टिस करिएगा, okay? भूलिएगा नहीं, टेक्ट, भवाएं, टेक्ट किया